5 June को होने वाले चंद्र ग्रहण की जब बात करते हैं तब यह चंद्र ग्रहण उपछाया चंद्र ग्रहण होगा, यानी चंद्रमा पृथ्वी की हल्की छाया से होकर गुजरेगा। इस दिन ग्रहण का समय तीन घंटे अठारह मिनट का होगा, यानी 5 June को रात ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट से शुरू होकर बारह बजकर चौवन मिनट तक चलने वाले चंद्र ग्रहण को तथा उपछाया चंद्र ग्रहण को रात दो बजकर चौंतीस मिनट तक देखा जा सकेगा। इंदौर के ज्योतिष पंडित गिरीश व्यास ने बताया कि एशिया, यूरोप, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया के लोग इसे देख सकेंगे और सामान्य चंद्र ग्रहण और छाया चंद्र ग्रहण में अंतर करना मुश्किल होगा। भारत में यह केवल छाया रूप में होगा। चंद्रमा की छाया मलिन होने के कारण यह वास्तविकता में चंद्र ग्रहण न होकर छाया ग्रहण मात्र ही रहेगा। जानते हैं इस ग्रहण से विभिन्न राशियों पर क्या सकारात्मक प्रभाव व नकारात्मक प्रभाव पड़ेंगे। मेष राशि, पढ़ाई में रुचि की कमी रहने के साथ ही पैरों में दर्द बना रहेगा। उत्तेजना से कार्य बिगड़ेंगे, व्यय वृद्धि होगी, तनाव और चिंता हावी होंगे, जोखिम ना उठाए, अनियोजित खर्च से बचने की कोशिश करें, दुर्गा सप्तशती का पाठ करें। वृषभ राशि, अपने व्यवसाय को लेकर अकारण यात्रा हो सकती है। यात्रा लाभकारी होने में शंका है। प्रोजेक्ट के लिए नए साझेदार मिलेंगे, लेकिन कुछ भी हाथ नहीं लगेगा। घर के किसी सदस्य की चिंता रहेगी और अस्वस्थता रहेगी। आज बकाया वसूली हो सकती है। मित्रों के साथ तनावपूर्ण माहौल बन सकता है। श्री सूक्त का पाठ करें। मिथुन राशि, कार्यप्रणाली में सुधार के बीच भय, चिंता तथा तनाव का माहौल खत्म होगा, मगर परिवार में पूछ परख कम होगी और मेहनत अधिक होगी। आय के साधन में कमी से आर्थिक स्थिति कमजोर हो सकती है। श्री विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें, शुभ फल की प्राप्ति होगी। कर्क राशि, नए लोगों से जरा संभल कर मित्रता करें। किसी देवी स्थान का भ्रमण संभव है। धर्म कर्म में रुचि रहेगी, निवेश शुभ रहेगा और राजकीय सहयोग मिलेगा। दुर्घटना आदि से बचने के साथ ही विवाद से भी दूर रहें। महादेव के पंचाक्षरी मंत्र का मानसिक जाप करें। सिंह राशि, दिन की शुरुआत से ही आलस हावी रहेगा। वाहन, मशीनरी और अग्नि के प्रयोग में सावधानी रखें। विवादों से बचें। अतिविश्वास हानिकर सिद्ध होगा। संतों का सानिध्य मिलने की संभावना है। सूर्य भगवान को अर्घ्य प्रदान करें। कन्या राशि, पूंजी निवेश के लिए दिन अच्छा रहने वाला है। अगर कोई नया रोजगार शुरू करने की सोच रहे हैं तो ग्रहण काल आपके लिए ठीक है। नौकरी करने वालों के लिए दिन बहुत अधिक चुनौतीपूर्ण रहेगा। गृहस्थ जीवन में सब कुछ सामान्य रहने वाला है। वाणी पर नियंत्रण रखें। सिद्ध कुंजी का स्रोत का नियमित पाठ करें। तुला राशि, आप अपने करियर को लेकर ईमानदारी बरतें। संपत्ति के बड़े सौदे हो सकते हैं जो लाभ देंगे। कार्यस्थल में उन्नति होगी। निवेश आदि लाभदायक रहेंगे। थकान महसूस होगी। दाम्पत्य जीवन सुखमय रहेगा। पिता का सहयोग मिलेगा। ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करें। वृश्चिक राशि, समय के परिवर्तन से राहत महसूस नहीं करेंगे। विद्यार्थी वर्ग सफलता में समस्या आ सकती है। अनाज में निवेश अशुभ रहेगा। सोच विचार कर व्यापार करें, अन्यथा अचानक हानि संभावित है। रक्त विकार के कारण शरीर में कष्ट हो सकता है। दुर्गा कवच का पाठ करें।
धनु राशि, आप अपने हौसले से ही उन्नति करेंगे। नए वस्त्र की प्राप्ति संभव है। माता पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। आपसी विवाद ना करें। शुभ समाचार मिल सकता है। नौकरी में प्रयास अधिक करना पड़ेगा। अपने स्वास्थ्य को लेकर परेशान रह सकते हैं। ओम नमः शिवाय का जाप करें। मकर राशि, कार्य सिद्धि होगी, सामाजिक प्रतिष्ठा बढ़ेगी और धन लाभ होगा, मगर कार्यस्थल पर अधिकारियों से विवाद होने की संभावना है। आपकी गलती के कारण बने बनाए काम बिगड़ सकते हैं। अनावश्यक दौड़ धूप से परेशान नजर आएंगे। शनि स्त्रोत का नियमित पाठ करें। कुंभ राशि, बड़ों की बात भी मानना उचित रहेगा। पुराने मित्र संबंधी से मुलाकात संभव है। मित्रों से शुभ समाचार मिलेंगे। आत्मसम्मान बढ़ेगा। धनार्जन के लिए अत्यधिक परिश्रम करने की जरूरत होगी। हनुमान चालीसा का पाठ करें। मीन राशि, किसी से भी विवाद ना करें। अपने अधिकारों का गलत प्रयोग ना करें। यात्रा लाभकारी रहेगी। आपकी मेहनत से उन्नति के मार्ग प्रशस्त होंगे। निवेश आदि सफल रहेगा। कुबुद्धि से हानि संभव है। विष्णु सहस्त्र नाम का नियमित जाप करें, लाभ होगा। ओम नमः शिवाय।